नमस्कार, मैं राम प्रकाश राय। लोकसभा चुनाव 2024 में होने के चलते जो तमाम सियासी दल हैं वो अपनी तैयारियों को अमली जामा पहनाना शुरू कर चुके हैं। जो तमाम सियासी दल हैं वो अपने प्रत्याशियों से लेकर के और जो दूसरी रणनीतियां हैं उनकी तैयारियों में लगे हुए हैं। एक तरफ जहां विपक्ष जो है वो साझे मंच पर आने की तैयारी कर रहा है, विपक्ष के जो तमाम दल हैं वो एक साथ उन्होंने तेईस जून को पटना में एक बड़ी बैठक की और अब उन्होंने शिमला के बैठक के लिए प्लान कर लिया। तो वहीं दूसरी तरफ जो भारतीय जनता पार्टी है, जो इस समय सत्ता में है, जिसको हटाने के लिए सारी कवायद रची जा रही है, वो उसने अब अपनी रणनीतियों में बदलाव करना शुरू कर दिया है। खबर ये आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में जो तमाम दल एक मंच पर आए हैं उनको लेकर के जो है अब वो अपनी नई रणनीति बनाने में लगी हुई है। यूँ तो भारतीय जनता पार्टी जो है वो पूरे साल तीन सौ पैंसठ दिन चौबीसों घंटा चुनाव की रणनीतियाँ बनाती रहती है। कहा यह जाता है कि उनका जो सांगठनिक ढांचा है वो बेहद मजबूत है और उनकी जो पहुंच और पकड़ है वो बूथ स्तर तक है। इसके बावजूद भी वो लगातार इस चीज़ को लेकर के तमाम सारी जो है एक्सरसाइज करते रहते हैं। अब खबर ये है कि वो अपनी रणनीति में एक बड़ा बदलाव कर रही है और ये बदलाव जो है वो बेहद अहम है। अहम इसलिए हो जाता है क्योंकि इस बदलाव के तहत जो इस बदलाव में जो अभी जो लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र जो बदलाव हो रहे हैं, इसमें से कुछ बदलाव ऐसे हैं जिनको लेकर के भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात में एक बड़ा प्रयोग किया विधानसभा चुनाव में, और ये जो प्रयोग हुआ इस प्रयोग को बड़ी जीत के रूप में यानी बम्पर जीत के रूप में गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को सफलता मिली। ये जो रणनीति थी, ये रणनीति थी जो वर्तमान समय में तमाम सारे विधायक हैं, मौजूदा विधायक हैं, उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर उनका टिकट बदल दिया गया, उनका टिकट काट दिया गया, या तो कुछ की सीटें बदल दी गई या फिर उनका टिकट काट करके उनकी जगह पर नया उम्मीदवार लाया गया, ताकि जो उस विधायक के प्रति, उस नेता के प्रति लोगों के अंदर जो एंटी इनकम्बेंसी हो उसको दूर किया जा सके, अवॉइड किया जा सके। अब भारतीय जनता पार्टी केंद्र में क्या करने जा रही है? दरअसल केंद्र की राजनीति के तहत यानी लोकसभा चुनाव के अंतर्गत भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ा फैसला लिया है। बड़ा फैसला यह है कि राज्यसभा के कोटे से जितने सांसद आते हैं इनके, उसमें से जो मंत्री हैं वो सब के सब चुनावी मैदान में उतरेंगे। अब ये सारे जो नेता जो राज्यसभा से आकर के और मंत्री बने हुए थे सरकार में, वो सारे जो है जा कर के लोकसभा के चुनाव में चुनाव लड़ते हुए दिखाई देंगे। तमाम बड़े नाम हैं इसमें। इसमें जो मंत्री हैं उनको खास टारगेट दिया गया है वो, और इसकी शुरुआत, इसकी कहीं ना कहीं उन्होंने खुद के चुनाव के लिए जो है वो ज़मीन खोजना शुरू भी कर दिया है, क्योंकि इसमें से कई सारे सांसद और कई सारे मंत्री ऐसे हैं जो ब्यूरोक्रेट रहे हैं, जो दूसरे क्षेत्रों से आए हैं या जो संगठन में लंबे समय तक जिनका अनुभव रहा है और उनको मंत्री बनाया गया है। ऐसे में अब वो चुनावी मैदान में जा कर के किस तरीके से उनको परफॉर्म करना है, इसकी शुरुआत भी वो कर चुके हैं। इसके लिए उन्होंने ज़मीनी प्रयास करना शुरू भी कर दिया गया है।
इन नेताओं में जो प्रमुख नाम है उनमें वित्त मंत्री जो है इस समय निर्मला सीतारमण, उनका नाम आ रहा है। माना जा रहा है कि वो तमिलनाडु से चुनाव लड़ सकती हैं। वहीं पीयूष गोयल को महाराष्ट्र से माना जा रहा है कि वो चुनाव लड़ सकते हैं। इस समय जो है उनके पास वाणिज्य, उद्योग और कपड़ा जैसे अहम मंत्रालय हैं। धर्मेंद्र प्रधान का नाम आ रहा है चुनाव लड़ने में, जो उड़ीसा से आते हैं, एचआरडी एचआरडी मंत्रालय देख रहे हैं इस समय। इसके अलावा नारायण नारायण राणे का नाम है, महाराष्ट्र जो से चुनाव लड़ने की इनकी संभावना बताई जा रही है, जिनके पास सूक्ष्म लघु और मध्यम जो उद्योग, उद्यम है, उसका भारी भरकम मंत्रालय ये संभाल रहे हैं। सर्बानंद सोनोवाल आयुष बंदरगाह का मंत्रालय इनके पास है, ये इनके लिए संभावना कही जा रही है कि ये असम के किसी सीट से चुनाव में ताल ठोंकते हुए दिखाई देंगे। ज्योतिरादित्य सिंधिया राज्यसभा से आते हैं 2019 का लोकसभा चुनाव वो कांग्रेस की टिकट पर हारे थे, फिर उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में आ गए थे और अब वो वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी में फ़िलहाल वो नागरिक उड्डयन मंत्रालय उनके पास है और वो राज्यसभा के कोटे से फ़िलहाल राज्यसभा के सांसद हैं और इसीलिए वो मंत्री हैं। अब कहा यह जा रहा है कि वो फिर से चुनाव मैदान में जाएँगे, वो लोकसभा का चुनाव उनको भारतीय जनता पार्टी लड़ाएगी। अब देखना ये होगा कि वो जिन सीटों से अब तक चुनाव लड़ते रहे हैं उसी सीट से लड़ते हैं, परंपरागत वो गुना से चुनाव लड़ते हैं या कहाँ से चुनाव लड़ते हैं, पर बहरहाल ये तय है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो लोकसभा के चुनाव में चुनाव लड़ते हुए देखे जाएँगे। अश्विनी वैष्णव जिनके पास रेल, संचार, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी जैसे अहम विभाग आते हैं, उनके लिए भी कहा जा रहा है वो भी चुनाव मैदान में दिखेंगे। उड़ीसा से ताल ठोंकते हुए किसी सीट से वो भी देखे जाएँगे। हरदीप सिंह पुरी पेट्रोलियम मंत्री, वो पंजाब या फिर जम्मू कश्मीर से उनकी संभावना बताई जा रही है कि वो किसी सीट से चुनाव लड़ते हुए दिखेंगे। मनसुख मंडाविया जो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय समाज संभाल रहे हैं, वो भी चुनाव मैदान में जाएँगे। गुजरात की किसी सीट से उनको पार्टी जो है अपना उम्मीदवार बना सकती है। वहीं भूपेंद्र यादव जो पर्यावरण और श्रम मंत्रालय का जिम्मा संभाल रहे हैं, उनके लिए हरियाणा और राजस्थान दोनों राज्यों में ऑप्शन है और दोनों राज्यों के किसी न किसी सीट से वो चुनाव मैदान में चुनाव लड़ते हुए दिखेंगे। पुरुषोत्तम रूपाला जो हैं उनके लिए कहा जा रहा है कि वो गुजरात के किसी सीट से चुनाव लड़ेंगे, मत्स्य पालन जैसा विभाग है उनके पास। और सबसे महत्वपूर्ण विभाग संभाल रहे हमारे विदेश मंत्री जो एस जयशंकर हैं, उनको दिल्ली से किसी सीट से चुनाव चुनाव लड़ाए जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इसके पीछे वजह भी बताई जा रही है कि जो भारतीय जनता पार्टी ने इस समय कार्यक्रम चला रखा है लोगों से मिलने का, उसमें जयशंकर को दिल्ली में लोगों से मिलने का जिम्मा सौंपा गया है। वो लोगों के बीच में जा कर के भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है इस समय, उसमें वो भागीदारी कर रहे हैं, भाग ले रहे हैं। तो इसलिए ये कयास लगाए जा रहे हैं कि जयशंकर जो है वो दिल्ली के किसी सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ते हुए दिखेंगे।
अब जब भारतीय जनता पार्टी के लिए आखिर ये परिस्थितियाँ क्यों पैदा हुई कि जिन लोगों को, हालाँकि जयशंकर का कार्यकाल अभी लोकसभा चुनाव के एक साल बाद खत्म होगा, आखिर ऐसी परिस्थितियाँ कैसे पैदा हो गई भारतीय जनता पार्टी के लिए कि भारतीय जनता पार्टी को राज्यसभा से आए हुए इन मंत्रियों को चुनाव में भेजना पड़ रहा है, इन मंत्रियों के सहारे चुनाव में इनको सीट जीतने के लिए इनका एक तरह से देखा जाए तो सहारे के रूप में इस्तेमाल करना पड़ रहा है। दरअसल कहा यह जा रहा है कि जो जो विपक्ष में जो तमाम दल एक साथ आए हैं, सियासी दल जो एक मंच पर आकर के बैठे हैं और एक सीट पर एक उम्मीदवार को लेकर के जिस तरीके से विपक्षी दलों में सहमति बनती दिखाई दे रही है, उससे भारतीय जनता पार्टी की चिंता बढ़ गई है। भले ही भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता 23 जून को पटना की राजधानी बिहार में हुए विपक्षी एकता की इस बैठक को फोटो सेशन के लिए बताते रहे हों या तमाम तरीके के उस पर आक्षेप लगा रहे हों कि ये तो केवल सत्ता के लालच में इस तरीके की बैठक की गई या ये बैठक जो है बिना किसी आइडियोलॉजी के है या बिना किसी विचारधारा के, तमाम जो भी आक्षेप लग रहे हों, पर निश्चित तौर पर जब इस तरीके की परिस्थितियाँ अब देखने में आ रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी राज्यसभा से जिन लोगों का भी कार्यकाल बचा हुआ उनको भी चुनाव मैदान में भेजने की तैयारी कर रही है, बड़ी तैयारी कर रही है, तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं सवाल उठने लगता है कि जो विपक्ष की ये नीति है कि एक सीट पर एक उम्मीदवार, यानी विपक्ष की तरफ से उस सीट पर एक ही उम्मीदवार होगा जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के सामने चुनाव मैदान में होगा, तो निश्चित तौर पर ये जो परिस्थिति बनेगी वो भारतीय जनता पार्टी के लिए आसान नहीं होगी, क्योंकि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान जैसे राज्यों में जो परिस्थिति है, जो हालात हैं, जिस तरीके से इंटरनल सर्वे भारतीय जनता पार्टी और फिर इसके मात्र संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के आ रहे हैं, वो सारे उन सारी चीज़ों ने पहले ही, उन सर्वे की रिपोर्ट्स ने पहले ही भारतीय जनता पार्टी को चिंता में डाल रखा है। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जो आरएसएस का सर्वे रिपोर्ट आता है उसमें ये निकल करके आता है कि चालीस पचास फीसदी सीटें जो है वो हाथ से जा रही हैं, पचास फीसदी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार रही है। मध्य प्रदेश में जो सर्वे आता है वो यही आता है, खुद कैलाश विजयवर्गीय बात कह देते हैं कि मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी के लोग ही हरा देंगे, यानी वहाँ पे जो गुटबाजी की समस्या है उसको लेकर के कैलाश विजयवर्गीय अपनी चिंता जाहिर कर चुके हैं। राजस्थान में जिस तरीके से लगातार धड़े पर धड़े बनते जा रहे हैं वो दिखाई दे रहा है। एक तरफ वसुंधरा राजे सिंधिया अपने को ये मान के चल रही हैं कि वो मुख्यमंत्री की कैंडिडेट होंगी, वहीं दूसरी तरफ वसुंधरा राजे सिंधिया के विरोध में भी एक बड़ा धड़ा वहाँ पर काम कर रहा है। तो मध्य प्रदेश में ये कहा ही जा रहा है कि भाजपा में बड़ी फूट है, वहाँ पर तीन भाजपा जो है तीन हिस्से में बटी हुई है, उसको कहा जा रहा है कि शिवराज भाजपा, महाराज भाजपा और नाराज भाजपा। तो ये जो परिस्थितियाँ हैं, इस पूरी परिस्थितियों से एक तरफ जहाँ भारतीय जनता पार्टी चिंतित है, वहीं दूसरी तरफ भाजपा की चिंता विपक्षी एकता ने बढ़ा रखी है। विपक्ष के तमाम दलों के एक मंच पर आ जाने से इस चिंता में ज़्यादा बड़ा इजाफा हो गया है और इसी की देन है कि भारतीय जनता पार्टी की जो इंटरनल सर्वे रिपोर्ट्स हैं उनके आधार पर तमाम जो नेता हैं, जो सीट वाइज वो सर्वेक्षण जिस तरीके से मॉनिटरिंग करती है भारतीय जनता पार्टी, तो उसमें जो रिपोर्ट्स हैं तो उसमें जिन नेताओं के, चाहे वो करंट के एमपी हों, मंत्री हों, जिन नेताओं के रिपोर्ट कार्ड अच्छे नहीं हैं, ये माना जा रहा है कि गुजरात की तर्ज पर भारतीय जनता पार्टी उनका टिकट काटेगी, उनकी जगह नए चेहरों को जगह मिलेगी जो उस क्षेत्र में रहता हो, जो क्षेत्र में सक्रिय हो, जिसकी छवि अच्छी हो और इन सबसे बढ़कर के जो चुनाव में जिताऊ कैंडिडेट हो। अब भारतीय जनता पार्टी इस रणनीति पर काम कर रही है। गुजरात में चूंकि ये टेस्टेड फॉर्मूला है, इस सीट पर उसे बम्पर जीत हासिल हुई, ऐतिहासिक जीत हासिल हुई, जो जीत पहले कभी नहीं मिली वो जीत उसको हासिल हुई, तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी में उस फॉर्मूले को लेकर के उत्साह है। वहीं जब भारतीय जनता पार्टी के रणनीतिक बदलाव की खबर आती है तो उससे जो विपक्षी खेमा है उसका आत्मविश्वास भी बढ़ता है। जो पार्टी लगातार तीन सौ पैंसठ दिन चौबीसों घंटे चुनाव की तैयारी करती हो, जब उसमें विपक्ष के एक चाल से, यानी भारतीय जो विपक्ष की एकता को लेकर के जिस तरीके की खबरें आई और विपक्ष के दल जिस तरीके से प्लेटफॉर्म पर आए, तो उसको लेकर के ये माना जा रहा है कि जब भारतीय जनता पार्टी इतनी बड़ी रणनीतिक परिवर्तन कर रही है तो निश्चित तौर पर विपक्षी एकता बेहद अहम है, बेहद खास है। मजबूत स्थिति उसको भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा सीटों पर दिख रही है विपक्ष की, इसलिए उसे अपना रणनीतिक बदलाव करना पड़ रहा है। तो इस भारतीय जनता पार्टी का ये कदम एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी की चिंता को दिखा रहा है, वहीं दूसरी तरफ यही कदम विपक्ष के बाकी दलों को या फिर कहा जाए तो साझे विपक्ष का आत्मविश्वास बढ़ाने का काम कर रहा है। यानी विपक्ष को जो है वो दोहरा फायदा भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से हो रहा है। अब देखना ये होगा कि विपक्ष इस दोहरे फायदे को कितना भुना पाता है, इस फायदे को वोट में कितना कन्वर्ट कर पाता है और भारतीय जनता पार्टी की इस चिंता को कहाँ तक वो सही साबित कर पाता है। धन्यवाद।